हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Chalo Film Sune में। आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं Detective Conan the Scarlet Bullet को। Detective Conan की ही एक दूसरी मूवी का एक्सप्लेन हमारे सेकंड चैनल पर पड़ा हुआ है, तो अगर आपको ये अच्छा लगता है तो एक बार आप उसे भी विजिट कीजिए और अगर आपको पसंद आता है तो फिर सब्सक्राइब कीजिए।
और बैकग्राउंड में आने वाले शोर को इग्नोर करें क्योंकि हम घर चुन सकते हैं, पड़ोसी नहीं।
तो let's roll up the intro और Chalo Film Sune. तो कहानी शुरू होती है एक डरे हुए आदमी से जो कि किसी से बच करके भाग रहा होता है। उसके हाथ बंधे होते हैं और यहाँ पर वो जैसे तैसे भाग करके एक ट्रेन के अंदर चढ़ जाता है कि तभी पीछे से कोई उसे शूट करता है और उसकी ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है। और सीन शिफ्ट होता है प्रेजेंट टाइम में। प्रेजेंट टाइम में हम टोक्यो को देखते हैं, जहाँ पर वर्ल्ड स्पोर्ट्स गेम्स की तरफ से दुनिया की फास्टेस्ट ट्रेन की ओपनिंग सेरेमनी होने वाली थी। ये ट्रेन एक जापानीज बुलेट होती है, मतलब कि इसकी स्पीड किसी बुलेट की स्पीड के जितनी होती है। और इतने बड़े इवेंट में वर्ल्ड स्पोर्ट्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट एलन भी आने वाले होते हैं, जो कि यूएस में रह रहे होते हैं। एलन यहाँ पर पंद्रह साल पहले एफबीआई के डायरेक्टर भी हुआ करते थे। पर इस ट्रेन में आम लोग इतनी आसानी से नहीं जा पाएंगे और इसके लिए उन्हें वीआईपी टिकट्स चाहिए होंगे। और अब यहाँ पर हम देखते हैं कोनन को, जिसके साथ उसके दोस्त भी होते हैं और वो सभी लोग काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं। अगर आपको कोनन के बारे में नहीं पता है तो कोनन का रियल नेम होता है शिनिची कुडो और वो हाई स्कूल में पढ़ने वाला एक बहुत अच्छा फेमस डिटेक्टिव होता है। लेकिन एक दिन वो एक ऐसी ब्लैक ऑर्गेनाइजेशन का पीछा कर रहा होता है जो लोग उसे पकड़ करके एक ऐसी ड्रग्स they देते हैं जिसकी वजह से उसकी बॉडी श्रिंक हो जाती है और अब वो एक छोटा सा बच्चा बन जाता है। ये बच्चा बनने के बाद वो अपना नाम बदल करके कोनन रख लेता है और रैन जो कि उसकी कभी गर्लफ्रेंड हुआ करती थी उसी के साथ में रहने लगता
और कोनन की इस सच्चाई के बारे में उसके एक प्रोफेसर और एक लड़की हाईबारा को पता होता है। हाईबारा भी पहले ब्लैक ऑर्गेनाइजेशन में काम करती थी, लेकिन जब उसे वहाँ से निकलना हुआ तो वहाँ के मेंबर्स ने उसे भी वही ड्रग दे दिया और अब वो भी श्रिंक होकर के एक बच्ची बन गई होती है। यहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे बच्चे होते हैं जो कि अब कोनन के फ्रेंड्स होते हैं। वो लोग इस ट्रिप पर, इस राइड पर जाना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर ये टिकट किसी भी नॉर्मल इंसान को नहीं मिल सकते हैं। और रैन की बेस्ट फ्रेंड सोनोको बहुत ही ज़्यादा रिच होती है और उसके फादर इसी वर्ल्ड स्पोर्ट्स गेम्स के स्पॉन्सर होते हैं, इसीलिए उनके थ्रू उन्हें आसानी से टिकट मिल सकती है। तो वो बच्चे जाके सोनोको से बात करते हैं, पर सोनोको को बच्चे बिल्कुल भी पसंद नहीं होते हैं, इसलिए वो उन्हें मना ही कर रही होती है कि तभी अचानक से वहाँ पर खाने की प्लेट्स आ जाती हैं और खाने को देखकर उनका सारा मूड बदल जाता है। अब यहाँ पर वो लोग खाना खाना स्टार्ट करने ही वाले थे कि तभी वहाँ पर लाइट चली जाती है। इस लाइट के जाने पर कोनन यहाँ पर एक फ्लैश को देखता है और वो उसका पीछा करता है, पर तब तक वहाँ पर लाइट आ जाती है और ये पता चलता है कि सोनोको के फादर गायब हो गए हैं। हर कोई उन्हें सब जगह ढूंढते हैं पर वो कहीं भी नहीं मिलते हैं। इसके बाद वो बच्चे ये नोटिस करके बताते हैं कि वहाँ से एक ट्रॉली गायब होती है। कोनन को लगता है कि उसी ट्रॉली के अंदर बिठा करके सोनोको के पापा को लेकर के गए होंगे और इसीलिए वो लोग जा कर के किचन में तलाशी लेते हैं तो वहाँ पर उन्हें सोनोको के फादर मिल जाते हैं। और इस सारे इंसिडेंट से जॉन फ्लॉयड नाम का एक आदमी बहुत ज़्यादा डर जाता है, जो कि इस पूरे इवेंट का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होता है। अब नेक्स्ट सीन में यहाँ पर सोनोको के फादर बताते हैं कि कुछ दिनों पहले उन्हीं की फ्रेंड जो भी इसी चीज़ की स्पॉन्सर हैं, उनका भी ऐसे ही किडनैप हो गया था और थोड़ी देर बाद वो वॉशरूम में मिली थी। पर अब क्योंकि उन बच्चों की हेल्प से सोनोको के फादर मिल गए होते हैं तो सोनोको बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और वो उन बच्चों के लिए सिक्स वीआईपी टिकट ला देती है। अब नेक्स्ट सीन में यहाँ पर अकाई आता है, जो कि एक एफबीआई ऑफिसर होता है। यहाँ पर चार एफबीआई ऑफिसर रह रहे होते हैं, जो कि कोनन को और उसकी इंटेलिजेंस को अच्छे से जानते हैं। और अकाई भी उनमें से एक होता है और वो यहाँ पर कोनन से मिलता है। वो कोनन को बताता है कि पंद्रह साल पहले बॉस्टन में भी ऐसे ही सेम घटना हुई थी, पर यहाँ पर दो लोग तो सही सलामत मिल गए थे, लेकिन वो तीसरा बंदा उसने भागने की कोशिश करी जिसका किडनैप हुआ था और इसी चक्कर में वो मारा गया था। और मूवी की स्टार्टिंग में हमने जो सीन देखा था जहाँ पे एक आदमी का मर्डर हो जाता है, वो वही सीन था। और पंद्रह साल पहले उस वक्त एलन वहाँ का एफबीआई डायरेक्टर था। इस पूरी घटना में उन्होंने एक सस्पेक्ट को पकड़ लिया था जिसका नाम होता है इशिहारा। इशिहारा एक सुशी शेफ होता है और उनका शक होता है कि उसी ने वो क्राइम किया है। असल में जिस वक्त वो मर्डर हुआ था उस वक्त इशिहारा उसी रेलवे स्टेशन पर ही मौजूद था जहां से गोली चलाई गई थी और साथ ही में उन्हें एक वेपन भी मिला था जिस वेपन के ऊपर इशिहारा के फिंगरप्रिंट्स भी थे और इतना सबूत इनफ होता है। हालांकि इशिहारा पूरे टाइम ऐसा बोल रहा था कि वो इनोसेंट है, लेकिन कोई भी सबूतों के आगे उसकी बात नहीं सुनता है। पर उसके पकड़े जाने के चार साल बाद एक दूसरा आदमी पकड़ा जाता है और वो उन्हें पूरी एग्जैक्ट डिटेल्स देता है, जिसकी वजह से एफबीआई कंफ्यूज हो जाती है और अब उसे ऐसा लगने लगता है कि वो दूसरा आदमी वो किलर है जिसने दो लोगों का किडनैप और एक आदमी को मारा था। और अब सेम इवेंट यहाँ पर भी किया जा रहा है, इसीलिए एफबीआई इसमें इंटरेस्टेड होती है और अब बिना किसी को पता चले पीछे से ये केस एफबीआई ही सॉल्व करेगी। नेक्स्ट सीन में यहाँ पर कोनन को माउरी से पता चलता है कि जॉन फ्लॉयड उसके पास में आया था और उसने हेल्प मांगी थी। असल में कुछ दिन पहले नशे नशे में जॉन फ्लॉयड ने उन दोनों स्पॉन्सर का नाम एक रैंडम आदमी को बता दिया था और इसके बाद ही दोनों स्पॉन्सर का किडनैप हो गया। तो उसे सारी उसकी खुद की गलती लगती है और अब जॉन इस बात से डरा होता है कि कहीं तीसरा किडनैप जॉन का ना हो। और अब माउरी को पता है कि उस ट्रेन में बैठने में बहुत ज़्यादा खतरा है, इसीलिए वो नहीं चाहता कि रैन या फिर कोनन ये दोनों ही इस ट्रेन में चढ़े। लेकिन दोनों को इस ट्रेन की राइड पर जाना होता है और कोनन को तो ये केस सॉल्व करना होता है। और अब नेक्स्ट सीन में हम एक एक्सप्लेन ओपनिंग सेरेमनी देखते हैं, जहां पर उन्हें पूरा समझाया जा रहा था कि एग्जैक्टली सेरेमनी वाले दिन क्या-क्या होना है।
ओपनिंग सेरेमनी के दिन ट्रेन एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पर जाएगी और दूसरे स्टेशन पर एक बहुत बड़े फ्लैग की होस्टिंग होगी। इस बड़े से फ्लैग में दुनिया के हर देश का फ्लैग मौजूद होगा। इसके बाद उन्हें ओसा नाम के इंजीनियर से इंट्रोड्यूस करवाया जाता है, जिसने कि इस ट्रेन को बनाने में हेल्प की है। और फिर वहाँ पे माइको आती है जो कि लोगों से बात करेगी। माइको एक तरह से यहाँ पर कॉमन लोगों के लिए इस पूरे इवेंट की होस्ट होती है। और अब यहाँ पर कोनन नहीं चाहता है कि ये छोटे-छोटे बच्चे जो कि बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं ये इस ट्रेन में चले जाएं क्योंकि वहाँ पर खतरा होगा। तो अब वो उनके लिए एक सुपर हीरो शो के टिकट्स ले लेता है, जिसके लिए वो लोग और भी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं और अब सारे बच्चे उसी शो में चले जाते हैं। और रैन और कोनन ये दोनों उसी स्टेशन पर पहुँच जाते हैं जहाँ पर आज ओपनिंग सेरेमनी का दिन आ चुका होता है। यहाँ पर माओरी उन दोनों को देख करके शॉक्ड हो जाता है और उनके साथ हाइबारा भी आ जाती है। अब कोनन यहाँ पर दूर से जॉन को देखता है और वो भाग करके उसके पास में गिर जाता है। जॉन उसे उठाने की कोशिश करता है और इसी के चलते कोनन चुपके से एक ट्रैकर को जॉन के ब्लेजर में लगा देता है। इसके बाद वो अकाई से कॉल करता है। असल में एफबीआई ने ये डिसाइड किया था कि अकाई एक बहुत ही अच्छा शार्प शूटर होता है और एफबीआई का ये डिसीजन था कि वो यहाँ पर जिसने भी ये क्राइम किया है उसे जान से मार देंगे। और अकाई भी इस ऑर्डर से पीछे नहीं हट सकता है, जबकि कोनन किसी भी क्रिमिनल को जान से मारना नहीं चाहता है। यहाँ पर अकाई का काम होता है कि वो बहुत दूर से उसी ट्रेन के ऊपर शूट करे। वो जिस बुलेट का इस्तेमाल करने वाला है वो एक सिल्वर बुलेट होती है जो कि काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होती है और इसका रीज़न आपको आगे पता चलेगा। यहाँ पर अकाई उसे ये भी बताता है कि इशिहारा की एक फैमिली भी थी जिसमें उसकी एक वाइफ और एक बेटी होती है और इशिहारा की जेल में ही डेथ हो गई थी और इसके बाद उसकी वाइफ और बेटी ये दोनों ही जापान वापस आ गए थे क्योंकि इशिहारा भी एक जापानीज ही होता है। यहाँ पर वो कोनन को उसकी बेटी का नाम देता है और अब कोनन चुपके से एक लिस्ट में उस नाम को चेक करता है तो उसे वैसा कोई भी नाम नहीं मिलता है। तब अकाई उसे बताता है कि एफबीआई में एक विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम होता है जिसके तहत कोई भी आदमी अपना नाम बदल सकता है और उसे एक नई पहचान दे दी जाती है। तो ऐसा हो सकता है कि इशिहारा की बेटी और वाइफ ने भी एक नई पहचान ले ली हो, इसीलिए अब कोई नहीं जानता कि उनका रियल नाम क्या है। यहाँ पर कोनन को ये भी लगता है कि कोई उसके ऊपर नज़र रख रहा है और ये नज़र रखने वाली एक हाई स्कूल की डिटेक्टिव होती है जिसका नाम होता है सेरा। सेरा की माँ का नाम होता है मैरी, जिसे कि वही ड्रग दे दी गई थी गलती से, जिसकी वजह से मैरी भी अब श्रिंक होकर के बच्ची बन गई है। और सेरा अकाई की ही बहन होती है, पर अकाई यहाँ पर अपना चेहरा बदल करके रह रहा होता है, इसीलिए सेरा को नहीं पता होता है कि उसका भाई अकाई यहाँ पर जापान में है। अब नेक्स्ट सीन में हम यहाँ पर एलन को देखते हैं जिसके हाथ से गलती से एक एनर्जी ड्रिंक गिर जाती है, जिसे कि कोनन देख लेता है। ये एक स्पेशल एनर्जी ड्रिंक होती है, तो वो इसे दोबारा से एलन को दे देता है।
पर तभी वहाँ पर अचानक से वेंटिलेशन डक्ट फट जाते हैं और उसके अंदर से हीलियम गैस निकलने लगती है, जिसकी वजह से यहाँ पर हर कोई बेहोश हो जाता है। दूसरी तरफ अकाई जो कि अपनी स्पोर्ट्स कार के अंदर बैठा होता है, वो यहाँ पर देखता है कि कोई बाइक से उसके ऊपर नजर रख रहा है। असल में ये सैरा और मैरी होते हैं, तो वो इनका पीछा करने लगता है। और अब नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि कोनन को होश आ चुका होता है, पर अब यहाँ पर जॉन फ्लॉयड गायब होता है। लेकिन क्योंकि कोनन ने पहले ही उसके ऊपर ट्रैकर फिट कर दिया था, तो वो अपने ग्लासेस के थ्रू देख लेता है कि वो इस वक्त कहाँ पर है और वो अपने स्केटबोर्ड से उसके पीछे निकल जाता है। पर ये ग्लासेस टूट गए होते हैं, तो वो यहाँ पर हाइबारा से हेल्प मांगता है और अब तक वो अकाई को भी सब कुछ बता देता है। और अब अकाई भी सारा का पीछा छोड़ करके कोनन की बताई हुई जगह पर ही जाने लगता है। यहाँ पर हाइबारा उसे नई लोकेशन बताती है जहाँ पर इस वक्त जॉन फ्लॉयड है और साथ में वो ये भी बोलती है कि एमआरआई मशीन एक मैग्नेटिक मशीन होती है जिसके अंदर बहुत सारा हीलियम भरा होता है और यहाँ पर किसी ने उसके अंदर कुछ ऐसा मेटल डाल दिया होगा जिसकी वजह से मशीन में प्रॉब्लम आ गई और सारा हीलियम गैस बन करके एक साथ ही रिलीज हो गया। पर इसके साथ ही क्रिमिनल ने बहुत सारे दूसरे डक्ट को बंद कर दिया ताकि सारा प्रेशर सिर्फ उसी हॉल में जाए जहाँ पर एलन था। और इस तरह से ये सब कुछ जॉन की किडनैपिंग के लिए जानबूझ करके प्लान किया गया था। अब नेक्स्ट सीन में यहाँ पर अकाई एक अबैंडन जगह पे पहुंच जाता है कि तभी वहाँ पर पीछे से वही कार निकलती है जिसके अंदर जॉन होता है। पर अब यहाँ पर उसके सामने सेरा होती है जिसने हेलमेट पहना होता है, तो अकाई उसे पहचान नहीं पाता है और उनके बीच में एक फाइट स्टार्ट हो जाती है। दोनों ही फाइटिंग में अच्छे होते हैं तो उनकी फाइट लंबी चलती है। पर तभी अचानक से अकाई यहाँ पर सेरा का चेहरा देख लेता है और अब वो और ज़्यादा लड़ना नहीं चाहता है। अब तक यहाँ पर कोनन भी आ जाता है और सेरा कोनन को जानती है और उसकी उससे फ्रेंडशिप होती है। कोनन सेरा से बात करने लगता है और अकाई अपनी कार को लेकर के निकल जाता है। इसके बाद सेरा और कोनन ये दोनों बाइक से उसी जगह पे जाते हैं जहाँ पर जॉन फ्लॉयड हो सकता है और यहाँ पर वो उन्हें एक ट्रैक सूट के अंदर मिल भी जाता है। बाहर निकल करके वो उन्हें बताता है कि उसे ऐसा फील हो रहा था कि उसके आसपास कोई और भी है और अब यहाँ पर हाइबारा उसे बताती है कि एलन का भी किडनैप हो चुका है, तो मतलब कि जॉन और एलन दोनों का ही सेम टाइम पर किडनैप हुआ होगा। साथ में हाइबारा ये भी बोलती है कि इतने सारे किडनैपिंग के बाद भी अभी भी ये ओपनिंग सेरेमनी ज़रूर होगी, पर अब यहाँ पर ट्रेन के अंदर कोई भी नहीं बैठेगा। ये वर्ल्ड की फास्टेस्ट ट्रेन एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक खाली जाएगी और उसके पीछे से बाकी सभी पैसेंजर एक दूसरी ट्रेन में बैठ करके जाएंगे जहां पर उन्हें उस फास्टेस्ट ट्रेन के बारे में सब कुछ बताया जाएगा। अब यहाँ पर जैसे ही वो खाली ट्रेन चलना स्टार्ट होने वाली थी कि तब तक वहाँ पर कोनन आ जाता है और वो अपनी सुपर किक से एक बॉल को किक करता है जिसकी वजह से सबका ध्यान अलग हट जाता है और यही मौके का फ़ायदा उठा करके वो और सैरा ट्रेन के अंदर चले जाते हैं। ट्रेन में यहाँ पर कोनन को एक स्वीट सी स्मेल आती है तो वो अपनी वॉच की लाइट से देखता है तो उसे एक अलग केमिकल के निशान मिलते हैं। असल में वो एनर्जी ड्रिंक जो कि एलन पी रहा था उसने उसी एनर्जी ड्रिंक को जानबूझकर हर तरफ गिरा दिया होता है ताकि अगर कोई भी उसे बचाने आए तो उस तक पहुंच सके।
और इस तरह से कोनन उन निशानों का पीछा करने लगता है कि तभी उसे अकाई का कॉल आता है। अब अकाई यहाँ पर शूटिंग के लिए बिल्कुल तैयार था और उसका निशाना सेट होता है, तो कोनन उसे फायर करने के लिए बोल देता है और वो बुलेट भी फायर कर देता है। पर क्योंकि ट्रेन की स्पीड इतनी तेज़ है तो वो सिल्वर बुलेट इतनी जल्दी ट्रेन तक नहीं पहुंच सकती है। आगे कोनन ट्रेन में यहाँ पर फाइनली एलन को ढूंढ लेता है जो कि एक ब्रीफकेस के अंदर बंद होते हैं कि तभी दूसरी ट्रेन में बैठे हुए रैन और हाइबारा कैमराज में कोनन को देख लेते हैं। और अब यहाँ पर कोनन बोलता है कि उसे शिनिची ने ऐसा बताया है कि वो प्रूफ कर सकता है कि इस पूरे किडनैपिंग के पीछे कौन है। और अब यहाँ पर कोनन दूसरे एफबीआई मेंबर की हेल्प से एक ही साथ में उस ट्रेन में बैठे हुए हर पैसेंजर के फ़ोन को कॉल करवाता है। सभी का फ़ोन रिंग होता है जिसमें कोनन और सेरा भी होते हैं, पर वहाँ पर सिर्फ एक ही फ़ोन रिंग नहीं होता है जो कि होता है माइको का, क्योंकि माइको जब एमआरआई मशीन के पास में गई होगी तब वहाँ पर मैग्नेटिक वेव्स की वजह से उसका फ़ोन ख़राब हो गया होगा। और होता भी ऐसा ही है। तभी वहाँ पर माइको सबके सामने आ जाती है जो कि एलन को मारना चाहती है और उसके हाथ में एक गन होती है। वो बताती है कि उसके पिता का नाम होता है इशिहारा, जो कि वही शेफ होते हैं जिन्हें कि सस्पेक्ट मान करके पकड़ लिया गया था और बाद में उनकी जेल में डेथ हो गई थी। वो बोलती है कि जब पहली किडनैपिंग हुई थी तब उसके पिता उसके साथ में कहीं और थे, तो मतलब कि वो इस पूरे क्राइम के सस्पेक्ट नहीं थे, फिर भी उन्हें मार दिया गया। और इसीलिए अब वो एलन से अपना बदला लेना चाहती है और एलन को ये पूरा क्राइम याद है, इसीलिए उसने पिछली तीन किडनैपिंग करी होती है, पर उसे यहाँ पर सिर्फ एक ही इंसान को मारना होता है, इसीलिए उसने तीनों लोगों को छोड़ दिया होता है और वो सिर्फ एलन को ही मारना चाहती है। अब यहाँ पर कोनन अपनी वॉच से निशाना लगा करके माइको को बेहोश करने की कोशिश करता है कि तभी अचानक से ट्रेन की स्पीड बढ़ जाती है। असल में ये पूरी ट्रेन इलेक्ट्रिक होती है जिसे किसी भी ड्राइवर की ज़रूरत नहीं और इसे कहीं से भी कंट्रोल किया जा सकता है। इस पूरी ट्रेन का एक कंट्रोल रूम होता है और साथ ही में ओसा जो कि दूसरी ट्रेन में होता है उसके अपने टैबलेट में भी इसका एक कंट्रोल सिस्टम होता है। और अब यहाँ पर एक बार फिर से माइको को मौका मिल जाता है कि वो एलन को शूट कर सकती है। तो अब एलन उसे बोलता है कि अगर इस स्पीड में उसने शूट किया तो ऐसा हो सकता है कि बुलेट डाइवर्ट हो जाए और किसी और को लग जाए, क्योंकि इस वक्त ट्रेन की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। और एलन उसे बोलता है कि अगर उसके मरने से ही उसका बदला पूरा होता है और बाकी सभी लोग बच रहे हैं तो वो इसके लिए तैयार है। एलन उसे एक प्रॉपर पोजीशन बताता है जहाँ से वो शूट करेगी तो एलन को बुलेट लग जाएगी। पर अब जैसे ही यहाँ पर माइको उस पोजीशन पर पहुंचती है, कोनन जल्दी से उसके सामने एक पर्दा कर देता है और अब यहाँ पर माइको शूट करती है, पर निशाना उससे मिस हो जाता है और तभी अचानक से वही सिल्वर बुलेट आ करके माइको को लग जाती है।
पर इससे माइको की डेथ नहीं होती है और उसे बस चोट लगती है। पर अब यहाँ पर सेरा बोलती है कि माइको की हेल्प करने वाला कोई और भी होगा, क्योंकि इतनी बड़ी बड़ी किडनैपिंग अकेले माइको नहीं कर सकती है। साथ ही में एलन का वेट भी इतना ज़्यादा है कि उसे लगेज के अंदर डाल करके ट्रेन के अंदर लाना ये माइको के बस की बात नहीं होती है। सबको भी ये बात सही लगती है। और अब कोनन बोलता है कि जिसने भी इस ट्रेन की स्पीड तेज़ करके माइको की हेल्प की थी वही इस सब के पीछे है और उसका नाम होता है ओसा, क्योंकि ओसा भी एक जापानीज़ है और पंद्रह साल पहले जो केस हुए थे उसमें एक सस्पेक्ट और एक विक्टिम, बस वही दोनों जापानीज थे। तो अब यहाँ पर ओसा बोलता है कि वो जो पहला सस्पेक्ट था ओसा उसी का बेटा है, पर उस किडनैपिंग के बाद उसके पिता ने उस स्पॉन्सरशिप को बंद कर दिया और इसके बाद यूएस का भरोसा उसके पिताजी के ऊपर से हट गया और फिर उन्हें भाग करके वापस जापान आना पड़ा। और जब उसके फादर का किडनैप हो रहा था उस वक्त ये सब कुछ ओसा ने देखा था, लेकिन उसकी बात कोई भी नहीं मानता है। और इसी बात को लेकर के ओसा के मन में एफबीआई को लेकर के बहुत ज़्यादा नफरत होती है, जिसकी वजह से वो बर्बाद हो गए। और अब वो एक ऐसे इंसान को ढूंढ रहा होता है जो कि एफबीआई से उतनी ही ज़्यादा नफरत करे और यहीं पर उसे ऑनलाइन सोशल प्लेटफॉर्म से माइको के बारे में पता चलता है। और इसी के बाद ये दोनों साथ में मिलकर के प्लान बनाते हैं और इनका काम होता है एलन को मारना। और इतना बोलने के बाद जैसे ही ट्रेन रुकती है ओसा वहां से भाग लेता है। सभी लोग ओसा का पीछा करते हैं, पर वो यहाँ पर एक ब्लैक कलर की कार से भाग रहा होता है। तो अब यहाँ पर अकाई उसका पीछा करता है और बाकी के एफबीआई ऑफिसर्स भी उसके पीछे लगे होते हैं, लेकिन यहाँ पर ओसा हर किसी को चकमा दे रहा होता है। साथ ही में वो अपने टैबलेट से उस ट्रेन की स्पीड और भी ज़्यादा तेज़ कर देता है, मतलब कि वो किसी भी हालत में बस एलन को मारना चाहता है। और जब ये बात कोनन को समझ में आती है तो वो ट्रेन को रोकने की कोशिश करते हैं, पर सारे ब्रेक फेल होते हैं क्योंकि ये सब कुछ ओसा का प्लान होता है। अब स्टेशन आने वाला था और अगर वो लोग जल्दी से ट्रेन को नहीं रोकेंगे तो फिर सबकी मौत हो जाएगी और स्टेशन पर भी काफ़ी लोग मर सकते हैं। और अब यहाँ पर कोनन एक प्लान बनाता है और वो चला जाता है ट्रेन के बिल्कुल स्टार्टिंग में। यहाँ पर वो अपनी सुपर किक से ट्रेन के आगे का हिस्सा तोड़ देता है, जहाँ पीछे सैरा उसी बड़े से फ्लैग से एक पैराशूट जैसा बना लेती है, जिस फ्लैग की होस्टिंग उन्हें यहाँ पर करनी थी। ये फ्लैग इतना बड़ा होता है कि वो रस्सियों से बांधे जाने के बाद बिल्कुल किसी पैराशूट की तरह काम कर सकता है। अब जैसे ही यहाँ पर सेरा उस पैराशूट को ओपन करती है, ट्रेन के स्टार्टिंग में खड़ा हुआ कोनन एक बॉल को निकालता है और शूट करता है। ये बॉल उसी साइंटिस्ट प्रोफेसर ने बनाई होती है, जिसका साइज लगातार बढ़ता जाता है और बढ़ते बढ़ते बहुत ज्यादा बड़ा हो जाता है। इसकी वजह से ट्रेन की स्पीड स्लो हो जाती है, पर अब ट्रेन अपने ट्रैक से उतर जाती है और पूरी ट्रेन बर्बाद हो जाती है और उसका बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो जाता है। सबको ऐसा लगता है कि शायद कोनन भी अब नहीं रहा, लेकिन तभी वो देखते हैं कि कोनन, सेरा, माइको और एलन ये चारों लोग उसी सीट्स पर बैठे होते हैं और उन्होंने सीट बेल्ट बांध के रखी होती है। सीट बेल्ट बांधने की वजह से वो काफी ज्यादा अनरियलिस्टिक तरीके से बच जाते हैं। दूसरी तरफ ओसा जो कि भाग रहा होता है, फाइनली उसे भी वो लोग पकड़ लेते हैं क्योंकि उसकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है। और अब यहाँ पर एक एफबीआई ऑफिसर उसे बताती है कि एक्चुअली में इशिहारा ही वो मर्डरर था जिसने कि किडनैपिंग और मर्डर किया था। उसका एक पार्टनर था जो कि चार साल बाद आकर के अपना कन्फेशन देता है। और ओसा अभी तक जिस बात के लिए रिवेंज ले रहा था उसका कोई मतलब ही नहीं था। वो एक मीनिंगलेस बात के लिए रिवेंज ले रहा होता है और सेम माइको भी ऐसा ही कर रही थी। सच में उसके पिता एक किडनैपर होते हैं, पर फिर भी क्योंकि उसका विश्वास होता है कि वो ऐसा नहीं कर सकते, इसीलिए उसने इतनी बड़ी प्लानिंग कर दी होती है। और अब यहाँ पर ये दोनों ही पकड़े जा चुके होते हैं। यहाँ पर वो एफबीआई ऑफिसर अकाई की तारीफ करती है कि उसने कितने अमेजिंग तरीके से बुलेट को फायर किया कि वो जा करके सीधे माइको को लग गई। और अब यहाँ पर वो बोलता है कि ये सारी प्लानिंग कोनन की होती है। कोनन ने पूरा कैलकुलेशन किया होता है कि सिल्वर बुलेट की स्पीड के हिसाब से और उनकी ट्रेन की स्पीड के हिसाब से कौन से एंगल में माइको को खड़ा करना है कि गोली उसे इस तरह से लगे कि माइको को सिर्फ चोट लगे, उसकी जान नहीं जाए। वैसे तो ये भी काफी ज्यादा अनरियलिस्टिक होता है, पर वो जापान है और वहाँ पर ऐसी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ भी हो सकता है। और माइको को कौन सी पोजीशन में खड़ा करना था इस बात का पता उसने एलन को एक ईमेल के जरिए दिया होता है और एलन भी उसी ईमेल को देखने के बाद ही माइको को सारी बातें बोलता है। और अब फाइनली क्योंकि सभी लोग बच चुके होते हैं और कोनन भी बच गया होता है, तो इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। मूवी की स्टोरी अच्छी होती है पर काफ़ी ज़्यादा अनरियलिस्टिक होती है। तो अगर आपको मेरा एक्सप्लेन पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.